इस चैप्टर का होने वाला है बच्चों राम राम। सत्य, ऑर्गेनाइजेशन के मेरिट्स आपने पढ़े हुए थे, ऑर्गेनाइजेशन को कंट्रोल कर सकते हो ऑर्गेनाइजिंग के तरीके से। ग्रो करता है हमारा सबॉर्डिनेट जब हम उसको डेलीगेट करेंगे अथॉरिटी, रिलीफ मिलेगा सुपीरियर को, डिसीजन मेकिंग ढेर सारे लोगों में बढ़ जाएगी, बढ़िया फेवरेबल अच्छे डिसीजन भी आएँगे। The junior subordinate staff will be taking initiative to show off his talent and to get up to the so called utmost high level of so called success you can say, and एक नया टैलेंट उभर के आएगा। जैसे गब्बर इज बैक में उस हवलदार के अंदर टैलेंट था पुलिस इंस्पेक्टर से कहीं ज्यादा, तो इसलिए subordination is very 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 necessary. Superior तभी उसको ड्यूटीज को डेलीगेट कर पाएगा और तभी हमारा सबॉर्डिनेट ग्रो कर पाएगा। सो डिसेंट्रलाइजेशन और डेलीगेशन के कुछ डिफरेंसेस पढ़ते हैं चिल्ड्रन, ध्यान से सुनिएगा। I am putting it, I request everybody कि आप अपनी कॉपी में हेडिंग डालें, comparison of delegation and decentralisation. This is the CEO, this is managing director, managing director, managing director. ये मार्केटिंग डिपार्टमेंट, ये फाइनेंस डिपार्टमेंट और ये परचेज डिपार्टमेंट। समझ में आ गया? यहाँ पे ये एडवर्टाइजिंग का काम देखते हैं और ये so called delivery of goods की बात देखते हैं। देन परचेज डिपार्टमेंट में हमने रखा हुआ है अपने साथ अपने जूनियर सुपरवाइजर को, और जो हमारा सुपरवाइजर है वो सो कॉल्ड स्टाफ जो हमारा लेटेस्ट से एक्सटर्नल एक्टिविटीज और स्टाफ जो हमारी इंटरनल एक्टिविटीज को देखेगा। And underneath them we have what children? Workers. कुछ ऐसा आप समझ लीजिए, समझना क्या? And here he is the managing director, और मैनेजिंग डायरेक्टर वर्ड बोलना थोड़ा सा हाई फाई हो जाएगा। He is the manager and he is the assistant manager. कभी आप बैंक गए हो तो आपने बैंक में बच्चों फील किया होगा, मैनेजर के ऑफिस के ठीक बाहर एक मैनेजर और बैठा होता है, उसको असिस्टेंट मैनेजर बोलते हैं। वो काफी क्लोजली मैनेजर के काम को भी जानता है। सो यहाँ पे जो हमारे सीईओ साहब हैं, ये डिसीजन मेकिंग इन सब लोगों को लेकर ही सो कॉल्ड देंगे। कोई भी डिसीजन इनका सिर्फ अपना नहीं होगा। This is known as what? Centralisation और डिसेंट्रलाइजेशन। डिसेंट्रलाइजेशन। और अगर सारी डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी सिर्फ इन्हीं के पास हो तो we call it as only centralisation. और जब मिस्टर मैनेजर अपनी ड्यूटीज को, अथॉरिटी को, रिस्पॉन्सिबिलिटी को डेलीगेट कर दे या सौंप दे, डेलीगेट ना कर दे, डिलीवर कर दें, ट्रांसफर कर दें कि जो मेरा काम था तुम उस काम को निभाओगे, जिम्मेदारी भी तुम्हारी होगी, कुछ गड़बड़ होता है मैं तुम्हारी क्लास लगाऊँगा, तुम्हारी टांग खींची जाएगी। He is doing what?
Delegation. तो डेलीगेशन में डिसीजन मेकिंग सिर्फ नहीं होती है, पूरा अथॉरिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, आंसरेबिलिटी चली जाती है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या होता है? डिसीजन मेकिंग शेयर की गई है। Is that clear? अगर कोई गड़बड़ी करेगा तो असिस्टेंट मैनेजर नापा जाएगा, बट अगर सुपरवाइजर ने कोई गड़बड़ी कर दी, सो कॉल्ड किसकी क्लास लगेगी? एमडी की। अगर ये एडवर्टाइजिंग डिपार्टमेंट के पर्सन ने कोई गड़बड़ी कर दी, किसकी क्लास लगेगी? एमडी की। खोपड़े में बात गई पक्का? ड्रॉ कर लीजिए स्ट्रक्चर चलन, then I proceed for. ये दो बातें सबको क्लियर हो गई बच्चों? चलिए, सो पर्पस क्या होता है डेलीगेशन का? कि बर्डन सीनियर का, सुपीरियर का शिफ्ट हो जाए सबऑर्डिनेट पे। प्लस सर एक पर्पस और भी है कि नीचे वाला कुछ सीख ले, अरे सब कुछ इसी में थोड़ा लिख देंगे, कुछ आगे भी तो लिखेंगे डिफरेंस। एंड डिसेंट्रलाइजेशन में सबऑर्डिनेट्स तक हम डिसीजन मेकिंग के लिए एक इनिशिएटिव दे पाए। तो जब डिसेंट्रलाइजेशन करते हैं तो इसका पर्पस होता है participation of the lowest level increases. I repeat children, participation of the lowest level increases. उनको थोड़ा सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस लगेगा, उनको लगेगा मालिक हमसे भी कुछ पूछ रहे हैं तो इसका मतलब हमारी बहुत ज्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंस है। तो आपका जो नौकर होगा ना, जब आप डिसेंट्रलाइजेशन करेंगे, they would remain loyal to the business. What? Loyal to the business. समझ में आ गया? लिख दीजिए पहला डिफरेंस फटाक से। इसमें प्लीज कुछ एड ऑन कर लीजिए। इट इंक्रीजेस लॉयल्टी या एनहांसेस लिखिए। It enhances loyalty and creates a sense of belongingness. समझ में आ गई बात? और डेलीगेशन में it reduces the burden and you can also write develops talent as well as it motivates the subordinate. चलिए बी क्विक। चलिए अगला डिफरेंस देखते हैं बच्चों। इट्स एसेंशियल, बड़े ऑर्गेनाइजेशन में एसेंशियल है। क्यों सर एसेंशियल है? क्योंकि भाई आप सारा काम खुद नहीं कर सकते। Like in case of a joint stock company, कम से कम आपके पास सो कॉल्ड डायरेक्टर्स एक नहीं हो सकते। पब्लिक कंपनी है तो मिनिमम तीन होने चाहिए और प्राइवेट कंपनी है तो कम से कम दो, और उसमें से one should be the managing director.
सर ये कैसे है? ये ऐसे है, कंपनीज एक्ट में साफ साफ लिखा है एवरी पब्लिक कंपनी का जो हायरार्की पर्सोनल्स का होता है, सबसे टॉप पे जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बैठते हैं, लोग आप उसमें दस भर लीजिए, कोई टेंशन की बात नहीं है, आप आठ लोग भर लीजिए, आप पच्चीस लोग भर लीजिए, ये आपके ऊपर है। बट कम से कम मिनिमम पब्लिक कंपनी है तो number of directors should be three, जिसमें से एक मैनेजिंग डायरेक्टर होगा, उसका जो पोर्टफोलियो होगा वो और ऊपर होगा, फिर नीचे junior director, assistant director, manager and ये सब रहते हैं। लॉजिक समझ में आ गया? मैनेजर मतलब बैंक का मैनेजर नहीं, कंपनीज एक्ट में पोस्ट है, आई रिपीट, कंपनीज एक्ट में पोस्ट है। जैसे सुंदर पिचाई के नाम के नीचे सीईओ लिखा जाता है, तो सीईओ ये कानूनी पोस्ट नहीं है, ये तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अपना नाम रख लिया। कानूनन उनकी पोस्ट या तो मैनेजिंग डायरेक्टर की होगी, या तो डायरेक्टर की होगी, या तो मैनेजर की होगी। इसको बोलते हैं managerial personnel. What managerial personnel? Could be managing director, could be director and could be manager. खोपड़े में बात गई। इसके दाएँ बाएँ आप कितना भी कर लीजिए, बट ये तीन साइनिंग अथॉरिटीज होनी चाहिए। समझ में आ गई बात? इन केस ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन ऐसा कोई कंपल्जन नहीं है कि आपको लोअर लेवल से पार्टिसिपेशन लेना ही लेना है, आपको लोअर लेवल का राय मशवरा लेना ही लेना है। It is up to you कि आप लोअर लेवल को पार्टिसिपेट कराना चाहते हैं डिसीजन मेकिंग में या नहीं। तो डेलीगेशन करना कंपलसरी है as per the laws of the country, but decentralisation करना कंपलसरी नहीं है। जैसे मेरी एक बहुत बड़ी जॉइंट स्टॉक कंपनी है और मैंने एक सीए को पकड़ लिया और बोला भाई पूरी अकाउंटिंग तुम करोगे। मैं उससे अकाउंटिंग अगर करवा रहा हूँ बच्चों तो मैं उससे ऑडिट नहीं करवा सकता। ऑडिट मतलब चेकिंग ऑफ अकाउंट्स। क्यों sir? Institute of Chartered Accountants of India इस पे रेस्ट्रिक्शन लगाया है। क्यों लगाया है? अगर अकाउंटेंट ने कुछ धांधलेबाजी की, घपला किया, क्या वो ऑडिट में अपनी गलती सामने लाएगा? No. The team of accountants should be led by a different CA and the team of auditors should be led by a different CA. दोनों एक नहीं हो सकते। समझ में आ गया? अगर आपकी ऑडिट टीम और अकाउंट्स टीम एक है तो आपको मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स एक प्रेम पत्र पकड़ा देगी। समझे बात को कि नहीं समझे? ये कंपनीज के लिए, पार्टनरशिप के लिए, जिनका टर्नओवर 50 लाख से ऊपर है, जिनके बिजनेस में ऑडिट कंपलसरी है, उनके ऊपर लागू होता है। अगर आपका छोटा मोटा बिजनेस है, लेटर से 20 25 30 लाख रुपए रेवेन्यू टर्नओवर है आपका, तो आपको अकाउंटिंग और ऑडिट टीम अलग से रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपके लिए ऑडिट कंपलसरी बिल्कुल भी नहीं है। समझ में आ गया? So write down this second point. तो डेलीगेशन करना कंपलसरी, डिसेंट्रलाइजेशन कंपलसरी नहीं। Like in UP board school, in ISC board school, vice principals and principals दोनों का होना जरूरी है, बट सीबीएसई में वाइस प्रिंसिपल जैसी कोई पोस्ट होती नहीं है। It could be coordinators, it could be senior teacher, anything, but there is no post called vice principal. ऐसा कोई डेजिग्नेशन नहीं होता है। लॉजिक अंडरस्टूड? पक्का लिख दिया सबने? नेक्स्ट, ऑटोनॉमी। कहां पे हम ज्यादा छूट देते हैं एम्प्लॉइज को बच्चों?
Decentralisation आपका डिसीज़न ही तो है, माने ना माने हमारे ऊपर है। बट डेलीगेशन में जो हमने काम दिया है, आप उससे बंधे हैं। अथॉरिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, आंसरेबिलिटी सारी ज़िम्मेदारी आपकी है। आप ऑटोनॉमी इंजॉय कम करते हैं। फेवरेबल डिसीज़न आप ले सकते हैं, बट अगर आपने कोई ऐसा डिसीज़न लिया जिससे बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन का नुकसान होगा, that will act against you actually. Okay, तो डेलीगेशन में ऑटोनॉमी कम है, डिसेंट्रलाइजेशन में चलिए अगला बच्चों, अथॉरिटी कहाँ पे विड्रॉ की जा सकती है? जहाँ पे सर दी जाती है। कहाँ दी जाती है? जहाँ से विड्रॉ कर दी जा सकती है। तो डेलीगेशन में अथॉरिटी दी है तो विड्रॉ कर सकते हैं। डिसेंट्रलाइजेशन तो चूरन टाइप है एकदम, कोई अथॉरिटी दी ही नहीं तो हम विड्रॉ क्या करेंगे आपसे? लॉजिक समझ में आ गया? तो एक्चुअली होना चाहिए not applicable. Withdrawal of authority decentralisation में नॉट एप्लीकेबल है, बट डेलीगेशन में एप्लीकेबल है। समझ में आया? समझ में आया? पक्का? चलिए लिख लीजिए फटाक से। Written everybody? Be quick, be quick. Next children, scope. Delegation का डायग्राम आपने स्टार्टिंग में देखा था, एक सुपीरियर एक सबऑर्डिनेट, बट डिसेंट्रलाइजेशन में देर वर मेनी पीपल। समझ में आ गया? तो किसका स्कोप ज़्यादा है? Decentralisation, it covers a large area. और किसका स्कोप कम है? डेलीगेशन, इतू सा एरिया कवर करता है। बट पावर कहाँ पे ज़्यादा है? पावर कहाँ पे ज़्यादा है? डेलीगेशन में। डिसेंट्रलाइजेशन में पावर जैसी कोई चीज़ है ही नहीं। समझ में आई बात? समझ में आई बात? आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, आपके घर में मेन इलेक्ट्रिक मीटर जहाँ पे लगा है वहाँ पे खूब बड़ा सा एमसीबी बोर्ड होगा, एक स्विच ऑफ़ करेंगे पूरे घर की लाइट चली जाएगी। समझ में आ गया? वो स्विच और पूरा घर रिश्ता डेलीगेशन का है। समझ में आ गया? वो स्विच एक है, पूरे घर की लाइट को कंट्रोल करता है, रिश्ता डिसेंट्रलाइजेशन का भी है। तो जब वो स्विच छोटा सा पूरे घर को इलेक्ट्रिक सप्लाई करे, उसी के हाथ में अथॉरिटी वगैरह सब कुछ है, तो डेलीगेशन। बट जिस सो कॉल्ड रूम में इलेक्ट्रिक कंजम्पशन ज़्यादा होगा वहाँ पे गई इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा, और जहाँ पे अप्लायंसेस कम है वहाँ पे गई हुई इलेक्ट्रिसिटी कम, तो ये डिसेंट्रलाइजेशन भी हो गया। तो सिर्फ़ फ़र्क इतना है, de delegation is actual reality होता है ऐसा। डिसेंट्रलाइजेशन सिर्फ़ देखने में लग रहा है कि ऐसा हो रहा है, रियलिटी में कुछ हो नहीं रहा, चलता हमेशा टॉप मैनेजमेंट का ही दिमाग है, उन्हीं का राय मशवरा चलता है। सिर्फ़ कोई अच्छा टैलेंट मिल जाए, कोई अच्छा डिसीज़न मिल जाए तो आपसे पूछ लिया जाता है। समझ में आई बात कि नहीं? चलिए, so the differences are well understood by all children. कोई डाउट तो नहीं डिफरेंस में? पक्का? All the differences were clear, confirm? चलिए, सो, कुछ क्वेश्चंस हैं, जरा एक बार देख लेते हैं, शायद आपको अच्छे लगे यहाँ पे। Delegation of authority is based on elementary principle of what children? Division of labour. भाई जो जिस लायक है उसको वो काम दो, पूरी ज़िम्मेदारी फिर उसकी हो गई। थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस आएगा। डिवीज़न ऑफ़ लेबर की बात हम ज़रूर करते हैं बच्चों, बट लेबर तो नौकर होता है, उसको जो काम दिया है वो उसी काम को करने के लायक है और वो कोई काम नहीं कर पाएगा। तो इसमें जब आप ऐड कर देते हैं थोड़ा सा ऑटोनॉमी, क्या ऐड कर देते हैं? Then it becomes what? Delegation. समझ में आ गई बात? Authority can be delegated but not accountability. तो अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी डेलीगेट की, बट आंसरेबिलिटी एक पर्टिकुलर, अगर मैं सुपीरियर हूँ और आप मेरे सबॉर्डिनेट हैं, मैंने अथॉरिटी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दे दी, कुछ गड़बड़ किया, मैं तो आपकी बैंड बजाऊँगा ही बजाऊँगा, बट सीईओ मेरी बैंड बजाएगा। समझ में आ गया? तो इसलिए it is said that accountability can not be delegated, कि सीईओ मेरे जैसे सुपीरियर को ही पकड़ेगा कि तुम्हारा दिमाग खराब था, ऐसे बेवकूफ़ को काम दे दिया। चले आगे। Can an overburdened manager take the help from his subordinate? Yes. क्या करना पड़ेगा उसे? Delegation या Decentralization? Delegation. आपको एक क्वेश्चन नहीं आ रहा, आपने चार पाँच दोस्तों को व्हाट्सएप कर दिया, जरा ढूंढ के बताओ आप क्या कर रहे हैं? Decentralization. अगर आपने दोस्त को होमवर्क दे दिया, पूरा सॉल्व कर लेना, शाम को कॉपी ले लेंगे आके। That is गलत किया सही किया सब आपके मत्थे। समझ में आ गया? Decentralization is an optional policy, बड़े कॉर्पोरेट्स में लागू होती है बट हर जगह अप्लाई नहीं होती। Got it clear? If we delegate authority we multiply it by two, इसका क्या मतलब है? We multiply it by two, इसका क्या मतलब होता है बच्चों? अथॉरिटी सो कॉल्ड जो आपके पास थी वो आपने किसी दूसरे को दे दी, तो मल्टीप्लाई इट बाय टू का मतलब आपने जिसको काम सौंपा आप उससे सो कॉल्ड फॉलो अप लेंगे और आपसे भी कोई फॉलो अप लेगा, तो आपकी ज़िम्मेदारी तो है ही है, एक और की भी बन गई। तो मल्टीप्लाई बाय टू का मतलब समझ में आ गया? समझ में आ गया? तो Mukesh Ambani is the CEO, I am the senior manager, आप हैं जूनियर मैनेजर, मैंने अपनी अथॉरिटी आपको दे दी। Got it clear? तो भाई मुकेश अंबानी तो मेरी क्लास लगाएँगे ना, और मैं आपकी क्लास लगाऊँगा कुछ गड़बड़ होने पे। समझे बात को? बात को समझ गए बच्चों? चलिए, सो इसी के साथ हमारा ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर होता है खत्म। ओके चलो, कोई क्वेरी है तो प्लीज आस्क।